Rewari में कंपनी में बॉयलर फटने से झुलसे कर्मचारियों की मौत की संख्या अब 10 पर पहुंच गई है। तीन अन्य कर्मचारियों ने देर रात रोहतक पीजीआई में दम तोड़ दिया, जबकि चार कर्मचारियों की हालत अभी गंभीर बताई जा रही है। वहीं इतने बड़े हादसे के बावजूद अभी तक कंपनी मालिक और ठेकेदार की गिरफ्तारी नहीं हो पाई है। वहीं मजदूरों की मौत को लेकर एआईयूटीसी ने एआईयूटीसी के नेता कॉमरेड एडवोकेट राजेंद्र सिंह के नेतृत्व में आज जुलूस निकाला जाएगा और जिला सचिवालय पहुंचकर प्रशासन को ज्ञापन दिया जाएगा। मरने वालों में दिवेश घनश्याम, मनोज कुमार शामिल हैं, जबकि इससे पहले दो दिन में सात कर्मचारियों ने रोहतक पीजीआई और दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल में दम तोड़ दिया था, जिसमें अमरजीत, देवानंद, अजय, विजय, रामू, राजेश, पंकज की मौत हो चुकी है। फिलहाल नौ कर्मचारियों का रोहतक पीजीआई में इलाज चल रहा है। इनमें चार आईसीयू आईसीयू में भर्ती हैं। वहीं दिल्ली के सफदरजंग अस्पताल और रेवाड़ी के नागरिक अस्पताल में भी कई कर्मचारियों का इलाज चल रहा है। हादसे वाले दिन से ये सभी आग में बुरी तरह से झुलस गए थे। इस मामले में चार दिन पहले धारूहेड़ा थाने में कंपनी और ठेकेदार के खिलाफ एफआईआर भी हो चुकी है। साथ ही मामले में गठित की गई कमेटी भी जांच कर रही है। हादसे में झुलसे कर्मचारियों की माने तो बताया कि हादसे के वक्त कंपनी में लगा बड़ा इमरजेंसी गेट बंद था, इसकी वजह से आग लगने के बाद कर्मचारी उसमें फंसे रहे।